हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो बच्चों हमने चैप्टर को यहाँ तक रीड कर लिया था। आज हम इससे आगे रीड करेंगे। Eat sprouted seed can be healthy. अंकुरित अनाज खाएँ और स्वस्थ रहें। इंस्ट्रक्शन फॉर टीचर, टीचर के द्वारा निर्देश। Students can be given knowledge about the radicle and plumule during germination. बच्चों को अंकुरण के दौरान मूली और आलू बुखारे को के बारे में, अंकुरण होने के बारे में ज्ञान दिया जाता है। Use of stored food by the germinated seed inside it. हमें अपने भोजन में, हमें अपने भोजन में अंकुरित अनाज को भी संग्रहित करना चाहिए। नेसेसरी कंडीशन, आवश्यक स्थिति यानी आवश्यक शर्तें। नीडेड जरूरी है फॉर जर्मिनेशन, अंकुरण के लिए ऑफ डिफरेंट सीड, विभिन्न बीजों को, विभिन्न बीजों को अंकुरण करने के लिए आवश्यक शर्तें। सी एंड राइट डाउन, देखो और करो। ड्यूरिंग नवरात्राज, नवरात्राज के दौरान you might have seen people growing jowar around you. लोगों को आपने ज्वार उगाते हुए देखा होगा। You all take some transparent pots with some soil in them. हम एक पारदर्शी बर्तन लेंगे, मिट्टी के साथ एक पारदर्शी बर्तन लेंगे। And put the seeds in soil separately, और उसमें सीधे बीज डालेंगे। See the change in them, फिर हम उसमें क्या परिवर्तन हुआ है ये देखेंगे। Next page. After the after seeing the change which took place during the process of germination, germination की प्रक्रिया के दौरान क्या बदलाव हुआ है उसके बाद में डिस्कस अबाउट देम, हम चर्चा करेंगे। राइट इन your notebook, फिर हम उनको अपनी नोटबुक में करेंगे। ठीक है। प्लांट ग्रोइंग विदाउट सीड, बिन बीज, बिना बीज के पौधों का उगना। You might have seen sprout sprouts in potatoes during rainy season in your home. आपने बरसात के मौसम में आलू को उगते हुए देखा होगा। If you place this potato in a pot with soil, हम एक मिट्टी के साथ एक बर्तन में पोटैटो डालेंगे। It will become a potato plant, वह एक आलू का पौधा बन जाएगा। The same way, same उसी तरह, if you place a leaf of patharchatta in soil, same उसी तरह हम एक पत्थरचट्टा का लीफ लेंगे और वो मिट्टी में डालेंगे। It will also become a new plant, वो भी एक नया पौधा बन जाएगा। ये देखो जो डायग्राम दिया गया ये आपको अपनी फेयर नोटबुक में भी बनाना है। आज हम इतना ही चैप्टर करेंगे। So bye.